हेलो गाइस, वेलकम है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूँ YouTuber Sadhana Soni, happy with simple life. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। सो अभी आप सोच रहे होंगे मैं यहाँ पे ये क्या बना रही हूँ, तो मैं आज बनाने वाली हूँ, चलो रेसिपी आप देखते जाओ कि मैं क्या बनाने वाली हूँ, बाद में बताऊँगी आपको, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ, इस पर मैंने लिया हुआ है अभी इस टाइम पे आटा, ठीक है, गेहूँ का आटा लिया हुआ है और उसमें मैंने थोड़ी सी सौंफ डाली है। तो अभी मैं ना ऐसे ही मतलब सबको मिला रही थी, तो इसमें मैंने सबको मिला रही थी तो आपको नहीं समझ में आएगा कि सौंफ कहाँ है। तो हल्की हल्की सौंफ आपको दिख जाएगी इसमें, क्योंकि ये देखिए इस तरह से, ठीक है, सौंफ आपको दिख जाएगी। ये देखिए सौंफ दिख रही है आपको। तो ज़्यादा नहीं डाली है मैंने सौंफ इसकी वजह से, क्योंकि फिर सौंफ ही सौंफ आने लगती है मुंह पे तो थोड़ा डिस्टर्ब होता है ना, इसीलिए। तो इसीलिए मैंने थोड़ी सी कम सौंफ डाली है। तो सबको मिला रहे हैं यहाँ पे अच्छी तरह से। ये देखिए आपको हल्की हल्की सौंफ दिख रही होगी, है ना। और इस पर मैं अभी आपको पता ही है मैं अपने चैनल पर बना चुकी हूँ पहले भी, ये देसी घी से मोयन करूँगी। और ये जो घी है ये हमारे घर का है, आपको मैंने कुछ टाइम पहले दिखाया था मलाई कि इसका हम घी निकालेंगे, तो ये घी निकल गया था। और यहाँ पे मैंने बना रखा है, साथ ही चढ़ा रखा है तेज़ आंच पे। और ये मैं आपको घी दिखा रही थी, देखो हमारे घर का घी है, ठीक है। और ये मैंने बना रखा है, इसमें गुड़ डाला था और साथ में पानी डाला था। तो यहाँ पे बना रही हूँ मैं, शीरा बोलते हैं इसको, शीरा भी बोल सकते हो, पाक भी बोल सकते हो, ठीक है। तो जैसा जैसा आप समझ में आए आपको, और जैसा जो बोलते हो आप, शीरा बोलते हो या फिर पाक बोलते हो। गुड़ को पूरा टिघला देंगे पानी में और फिर इस पानी को छान लेंगे, तब आप समझ ही गए होंगे कि क्या बनने वाला है। तो यस, हम बनाने वाले हैं, दो चीज़ें बनाऊंगी, एक टिक्की बनाऊंगी मीठी वाली, ठीक है, मीठी वाली टिक्की, और बनाऊंगी मैं गुलगुले, ठीक है। गुलगुले बोलते हैं, पोए बोलते हैं, पुए, ठीक है, पुए बोलते हैं, गुलगुले बोलते हैं। हमारे यूपी में ज़्यादातर गुलगुले बोला जाता है और पुए भी बोलते हैं, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे मैं वही बना रही हूँ, गेहूँ के आटे का, बहुत ही हेल्दी है और बच्चों को बहुत पसंद है और पतिदेव जी को भी बहुत पसंद है। उनको ऐसे घर की बनी हुई चीज़ें बहुत अच्छी लगती है, बजाय बाहर से कुछ ख़रीद के खाओ। और उनको ये अच्छा लगता है कि घर की ही बनी हो। और जब आपने देखा था मैं इससे पहले सूखा आटा मिला रही थी ना, तो मैंने इसमें हल्का सा नमक भी डाला था, ठीक है, क्योंकि अगर आप मीठे में थोड़ा सा नमक डाल देते हो तो ना मीठा बहुत बैलेंस अच्छा हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा मोइन डाल रही हूँ और इसको घी डाल रही हूँ, इसका मोइन बन जाएगा, तो जिससे कि ये बहुत ही जो टिक्की बन रही है बहुत सॉफ्ट बनेगी। तो जितना चाहिए मैं उतना ले ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए अच्छा सा मोइन बनाएंगे हम।
और उसके बाद फिर जो करूँगी वो आपके साथ में शेयर करूँगी। अच्छा अभी यहाँ पे मैं क्या कह रही थी, आज जिस टाइम मैं ये वॉइस ओवर कर रही हूँ उस टाइम है ट्वेंटी फैब, ठीक है। और और उसके बाद एक चीज़ है जो बहुत स्पेशल है मेरे लिए आ, मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है और वो क्या है वो भी मैं बताती हूँ आपको। ट्वेंटी टू फैब को आ, मेरे केशव का बर्थडे है, ठीक है। तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है और आप सब लोग ढेर सारी दुआएं दीजिएगा अपनी। कहते हैं ना बड़ों का आशीर्वाद बच्चों को बहुत जल्दी लगता है और बच्चे फलते हैं फूलते हैं <laughs> ऐसे ही बोला जाता है, तो मैंने ऐसे बोल दिया। तो बस यही है, आप लोग अपना ढेर सारा आशीर्वाद ज़रूर दीजिएगा मेरे बेटे को। ट्वेंटी टू तारीख को उसका बर्थडे है, तो मेरे लिए बड़ी खुशी का दिन है। तो देखते हैं कि इसको हम कैसे कैसे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो वो भी जो भी होगा तो उसका व्लॉग भी तो आएगा ही मेरे चैनल पे। स यहाँ पे अभी हम मोइन बना रहे हैं, ठीक है। और साथ में गुड़ का जो हम पाक बना रहे हैं, शीरा बोलो पाक बोलो, तो ये देखिए वो भी यहाँ पे तैयार हो रहा है, ठीक है। तो अभी इसको क्या करेंगे, जब तक मोइन बन रहा है तब तक ये पाक है जो वो हम इसको बहुत अच्छे से खौला रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसका जो गुड़ है ना वो अच्छे से पिघल जाएगा। उसके बाद इसको छानेंगे, क्योंकि आपको पता ही है गुड़ में थोड़ी बहुत गंदगी तो होती है। गंदगी मीन्स कि कुछ ना कुछ उसमें धूल होती है, ठीक है। और जो भी होगा इसका थोड़ा थोड़ा गन्ने का वो भी होता है, नहीं टुकड़े भी होते हैं गुड़ में। तो जब हम छान लेंगे तो वो सारी चीज़ें छनने से क्या होगा, साफ़ पानी तो आ जाएगा, बाकी जो भी चीज़ें होंगी मटेरियल जो हमें बिल्कुल यूज़लेस है हमारे लिए, बिल्कुल भी उपयोगी नहीं है, वो छन्ने में ही रह जाएगा। तो इसलिए इसको छानना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद हम इसको ठंडा करेंगे इस पाक को, और उसके बाद फिर हम गुड़ में जो हमारा आटा है ना ये हमने लगा लिया है। थोड़ा सा मैंने घी और डाला था, मोइन थोड़ा कम लग रहा था। तो ये देखिए इस तरह से मैंने टिक्की बना ली है। हाथों का निशान ज़रूर दिया मैंने, क्योंकि जब मेरी मम्मी बनाती थी ना तो जब से ज़्यादा हमें यही अच्छा लगता था कि उसमें मम्मी की हाथों की उंगलियां होती थी। तो हम जब खाते थे तो हम यही बोलते थे, देखो ये हमारी मम्मी के हाथ की बनी है, मम्मी की हाथ की उंगली, ऐसे करते थे। तो ये चीज़ें बहुत अच्छी लगती थी बचपन में। तो वही मैंने भी ऐसे ही हाथ के छाप छोड़े हैं ये टिक्की में, ताकि जब मेरे बच्चे भी इंजॉय करें तो इसी तरह से कहें, है ना। अच्छा लगता है। एक तो सारी चीज़ें ऐसी चीज़ें बनाओ ना तो बड़ी बचपन की यादें ताज़ा हो जाती हैं, ठीक है। तो देखो बिल्कुल शीरा ठंडा हो चुका था तब मैंने वो किया था। और यहाँ पे देखो रेडी हो चुका है हमारा ये टिक्कियाँ। तो मैंने एक दो में ऐसे डिज़ाइन डाल दी थी, ये देखिए कैसी लग रही हैं, बहुत बहुत ही यम्मी यम्मी सी हैं और ये बच्चे मेरे बहुत इंजॉय करेंगे। तो बच्चे बाहर की चीज़ खाएँ बजाय उसके ये घर का कुछ हेल्दी खाएँगे, क्योंकि इस गेहूँ के आटे का है, घी है, घर का ही घी है तो सारी चीज़ें बिल्कुल फ्रेश हैं और हेल्दी हैं। सो इसकी वजह से मैंने घर पर ही बनाया और ये मैं पुए बनाती रहती हूँ। ठीक है, साथ ही नंदिता है यहाँ पे लेटी है तो उनको पता नहीं क्यों हँसी आ रही है। तो ये सारी चीज़ें देखो बिल्कुल सॉफ्ट है, मैं यही दिखा रही थी आपको तोड़ के, ठीक है। ये देखिए बन गया है पूरा, एक कैसरोल भर के बन गया है। और अच्छा अभी क्या है ना कि थोड़ा सा मैंने अभी आपको दिखाया था, वो शीरा बच गया है, ठीक है। शीरा भी बच गया है और आटा मैं थोड़ा सा और लेके अब बनाऊंगी पुए। ये देखिए ये देखिए पूरा शीरा हमारा बचा हुआ है, बिल्कुल ठंडा हो गया है। और जैसे मैंने पहले किया था वैसे ही सेम इसमें भी किया है। आटा लिया है और इसमें मैंने सौंफ डाली है और थोड़ा सा नमक डाला है, जैसे आपको बताया मैंने। नमक डालने से क्या है, बैलेंस अच्छा होता है चीनी का, मीठे का। और मोइन डाल के, घी डाल के मोइन कर रहे हैं, ठीक है। तो जब आपको मैं बताती हूँ, मोइन देखने का सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है, जब आप घी डालते हो ना तो उसको खूब मोइन ऐसे ऐसे करो और जब एक अच्छी सी लेई टाइप की बनने लगे, that means हमारा जो मोइन है वो बहुत अच्छा परफेक्ट तैयार हो गया। अभी आपको मैंने दिखाया था, जब मैं ऐसे ऐसे कर रही थी तो क्या है वो केवल आटा ही आटा बन रहा था, ये देखिए ये। तो इसका मतलब अभी हमारा ये इसमें मोइन नहीं हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा घी मैं और डालूँगी, फिर अच्छा मोइन बन जाएगा। और जब एक लोई टाइप की बन जाए ना ऐसे मुट्ठी बांधने पे, तो मतलब आप समझ लो कि बन गया है। तो यहाँ पे ये देखिए हमारे पुए भी तैयार हो गए, ये देखिए पूरे के पूरे तैयार हो गए। अच्छा ये थोड़ा ज़्यादा बने, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखो हेल्दी हेल्दी पुए गुड़ के बनाए मैंने, शुगर के नहीं बनाए, ठीक है, चीनी के नहीं बने, ये गुड़ के बने। और आप लोग को पता ही है गुड़ ज़्यादा अच्छा है हमारे शरीर के लिए, ज़्यादा फ़ायदेमंद है बजाय चीनी के। तो यकीन करिए बहुत अच्छे बने थे, बहुत टेस्टी बने थे और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। केशव के तो ख़ास तौर पे बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। सो यहाँ पे बना लिए हमने, अब इसको हम रख देंगे ढक के। और यहाँ पे मैंने पेपर में लगा के रखा हुआ था। तो बस उम्मीद करती हूँ आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक छापना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ।